आप इस वीडियो में जानेंगे आँखों की सूजन को दूर करने के असरदार उपाओं के बारे में सुबह जब आप अपनी सूजी हुई आँखों को देखते हैं तो कितना गुशा आता होगा क्योंकि आपकी आँखें ही आपकी खुबसूर्ती को बढ़ाती हैं और ये आम समस्या आपको कभी कभी परिसान कर देती है आँखों में सूजन के कई कारण हो सकते हैं जैसे की ज्यादा रोने से अत्यदिक सारीरिक तनाव लेने से सिरदर्द जैनेटिक समस्या सरीर में हार्मोन्स का असंतुलित होना मौसम में बदलाव साइनस समस्या हैंग ओवर यानि की अत्यदिक अल्कोहल के सेवन से गल्द आहर नीन ना आना और कुछ अलरजी से चुके हैं तो एक बार इन उपाएं को जरूर अजमाएं या उपाई इस प्रकास से हैं आखों की सूजन दूर करे आलू का या उपाई एक आलू को धोकर सुखा लें अब एक साब कपड़े में आलू को घिसने के बाद डालें इस कपड़े में आलू को टाइट करके आँखों की सूजन एक गिलास ठंडे पानी और दो चमचों से दूर हो सकती है। गिलास में आइस कोल्ड पानी लें फिर इसमें दो चमच कुछ में तक ठंडा होने के लिए डुबो कर रखें। फिर इन दोनों चमच को अपनी आँखों पर रख लें या पक्रियात तब तक अपनाएं जब तक आराम न मिल जाए। इससे आपको तुरंत आराम मिलेगा। और हाँ दोस्तों वीडियो को अंतक देखें क्योंकि वीडियो में आगे और असरदार उपाई बताएगे हैं। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल के आईकॉन बटन को भी प्रेस कर लें ताकि आपको ऐसी और ने इसमें दो से चार बुंदे हेजल वीज की भी डाल लें। फिर एक मुलाइम कपड़े या रूइंग की मदद से इस मिसलन को आँखों के आसपास लगाएं। अराम मिलने तक इस नुस्के का इस्तेमाल करना है। विटामिन ई ओयल का उपाई। एक टोरी में ठंडा पानी लें और इसमें कुछ बूंदे बिटामिन ई ओयल की डालें। इसे अच्छी तरह से मिला लें। इस मिक्सर को रूइंग में भिगोकर आँखों पर 20 मिंट के लिए रखें। इससे आँखों के आसपास सूजन में रहत मिलेगी। बर्फ की सिकाई का उपाई। अगर आपक आँखों पर थोड़ी थोड़ी देर के लिए रखें। ऐसा करने से आपकी आँखों की सूजन पांच यह 10 मिंट में दूर हो जाएगी और आँखों में ठकान भी नहीं रहेगी। गुलाब जल का उपाई। गुलाब जल तनाव से भरी और ठकी आँखों के लिए एक अब जल के रोजाना इस्तमाल से आँखों की नमी भी बनी रहती है। ठंडे दूद का उपाई। आँखों के दर्द और ठकान दूर करने के लिए दूद भी एक बहुत कारगत तरीका होता है। दूद में माजूद बसा, सूजी और ठकी हुई आँखों के लिए बहुत फ मसाज करने के दौरान पलकों को थोड़ी थोड़ी दिर के लिए बंद रखें। ऐसा करने से कुछ ही समय में आपको आँखों की सूजन से अराम मिलेगा। और हाँ दोस्तों यदि आप आँखों के कारण से दर्द वो आँखों के दूंदले पंद को दूर करने के उपायो के बारे में जाना चाते हैं तो इस वीडियो के ऊपर आईवॉल के बटन तता वीडियो की नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिये गे लिंक पर जाकर देख सकते हैं खीरे का उपाई खीरे के टुकड़ी भी पपिस आईज से राहत पाने और सूजन को कम करने में मदद करते हैं फिरीज से ठंडा खीरा निकालें और उसे छेल कर दोलें अब इसके दो स्लाइस काटें खीरे के इन स्लाइस को आखों पर तब तक लगा कर रखें जब तक खीरे का ठंडा पन चलाना जाए ऐसा करने से आपको सूजी हुई आखों में राहत मिलेगी साथ ही ऐलोवेरा जोरियों और फाइन लाइन्स को भी दूर करने में मदद करता है अपनी आखों के नीचे ऐलोवेरा जल को लगाएं इससे रक्त परिसंचर्ण सूदरता है और आखों के आसपास के दरब को भी कम करता है जिससे आपकी आखों की सूजन कम हो जाती है जब आप ऐलोवेरा जल लगाएं तो ध्यान रहे कि ऐलोवेरा जल आपकी आँखों में ना जाए अगर आपके पास सुध ऐलोवेरा जल नहीं है तो आप ऐलोवेरा जल से बना कोई उत्पाद भी ले सकते हैं बिटामिन के बिटमिन के की कमी से आँखों में सूजन होती है इसलिए जरूरी है कि आप अपने आहर में बिटमिन के युक्त खादयपदात जरूर सामिल करें जैसे हरे पतेदार सबजियां बुरुकली, गाजर, स्ट्रॉबरी, इत्यादी शेरीर में रक्त परिसंचरन के लिए बिटमिन पफिनेश को दूर करने और बलड सर्कुलेशन को बढ़ाने में साहिक होती है दो टी बैग लें और उन्हें 20 मिन्ट के लिए फ्रीज में रख दें अब इन टी बैग को 15 से 30 सेकंड के लिए आँखों पर रखें इसे आपको आँखों की सूजन में आराम मिलेगा स्ट्रावएरी का उपाई स्ट्रावएरी में अल्फा हैडरोकसी होता है जो तौचा को कोमल और जवान बनाने में मदद कता है यह आँखों की सूजन और फूलने की समस्या को भी दूर कता है इसके इस्तमाल करने का तरीका इस प्रकास से है सबसे पहले आदे गंटे के लि हो जाएगी नारियल के तेल का उपाई नारियल के तेल में मौजूद लॉरिक एसड में सूजन रौधी गुन पाई जाते हैं जो सूजन और फूर्णी की समस्या को कम करते हैं यह तोचा को आसक पोसक तो भी परदान करता है नारिल के तेल को रोजाना लगाने से सूजन बिलकुल खतम हो जाती है इसके इस्तमाल करने का तरिका इस प्रकास से है साफ उंगलियों से नारिल के तेल को लें और फिर उसे अपनी आँकों के नीचे कुछ मिन तक लगाएं रात भर के लिए नारिल के तेल को ऐसे ही लगा हुआ छोड़ दें रात को सोने से पहले इस पक्रिया को रोजाना दोराएं दोस्तों उमीद काता हूं कि वीडियो को आपने अंतक देखा होगा और आप इस जानकारी का लाप उठाएंगे साथ ही इसे अपने ज़रूरत मन दोस्तों में शियर करेंगे यदि आप इसे स्बंदित और जानना चाते हैं तो कुमेंट सेक्षन में ज़रूर बताएं हमें आपके कुमेंट्स का इंतजार रहेगा ताकि इसे स्बंदित लिटस्ट वीडियो आपके लिए लाते रहें